नमस्कार, कैसे हैं आप लोग। स्वागत कर रहे हैं इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि आप लोग 10th के बाद जो है कौन सा STREAM ले। ठीक है, अगर आपने इस बार 10th पास किया है और आप चाहते हैं कि आप कौन सा सब्जेक्ट्स ले, क्योंकि आप चल रहे हैं कि हम SCIENCE ले कि ARTS ले कि COMMERCE ले, किससे करें, किसमें ज़्यादा जॉब मिलेंगे, किससे हम क्या बन सकते हैं, कौन आगे चल के हमें परेशान ना करे। क्योंकि स्टूडेंट्स होते हैं जो अभी SCIENCE ले लिए या ARTS ले लिए या COMMERCE ले लिए और फिर बाद में जाके वो जो है पछताते हैं कि हम बलों से ये ले लिए, दूसरा सब्जेक्ट हमें SCIENCE ही लेना था, ARTS ही लेना था। तो इस प्रकार का भी प्रॉब्लम उनसे आगे चल के होते हैं। तो आपको सबसे पहले इनके बारे में जानना चाहिए कि ARTS क्या है, SCIENCE क्या है, इसमें हमको क्या पढ़ना चाहिए, इसमें जो है हम कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हमको लेना चाहिए, आगे चल के हमें जो परेशानी नहीं हो, न कि आप इसलिए SCIENCE ले, जैसे कि आप किसी के दबाव में आके जो है SCIENCE ले लिए या ARTS ले लिए या COMMERCE ले लिए, हो सकता है, या आपके मित्र के बहकावे में आपने ले लिया कि आपका मित्र जो है SCIENCE ले रहे हैं तो आप भी SCIENCE ले लिए, या आपके मित्र ARTS ले रहे हैं तो आप भी ARTS ले लिए। ये सब बिल्कुल गलती नहीं करना है। या हो सकता है आप जो है पैसा, मतलब कि, जैसे कि SCIENCE डॉक्टर, डॉक्टर जो है डॉक्टर बनना है तो आपने SCIENCE ले लिया, या फिर इसमें क्योंकि इसमें ज़्यादा पैसा है कुछ लोग कहते हैं, या इंजीनियर में ज़्यादा पैसा है, तो ये सब भी आपको नहीं देखना है। तो आपको क्या देखना है, या ये भी आपके साथ हो सकता है कि पढ़ने के लिए पैसा नहीं है, हम ARTS ले लेते हैं, घरे पढ़ाएंगे और पढ़ेंगे। देखिए, आप चाहे SCIENCE लीजिए या ARTS लीजिए या COMMERCE लीजिए, आपको पढ़ना तो है ना, पढ़ना तो सब में पढ़ेंगे, पढ़ना तो जो है सब में पढ़ेंगे। ठीक है, पढ़ना तो सब में पढ़ेंगे। कुछ लोगों को ये देखा जाता है कि वो लोग क्या कहते हैं कि ARTS ले लेंगे और नहीं पढ़ेंगे तब वो तो पास हो ही जाएंगे। तो ऐसा भी कुछ लोग देखने के हमको मिलते हैं, तो आपको ये ध्यान नहीं देना है। देखिए, अगर आपको नॉलेज चाहिए तो किसी भी सब्जेक्ट से आप लेते हैं तो आपको पढ़ना पड़ेगा और सभी में आपको नॉलेज मिलते हैं तो ही आप कुछ आगे कर सकते हैं। फिर भी आपको क्या रखना चाहिए, ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। हम इस वीडियो में आपको हर एक पॉइंट्स बताते हैं। आप इस वीडियो को अगर आप शुरू से लेकर अंत तक देख लिए ना, तो आप खुद से डिसाइड कर पाएंगे कि हमें SCIENCE लेना चाहिए या ARTS लेना चाहिए या COMMERCE लेना चाहिए। चलिए हम आपको बताते हैं आखिर क्या लेना चाहिए। ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि SCIENCE, SCIENCE SCIENCE, ARTS, ठीक है, SCIENCE, ARTS या COMMERCE में जो है, COMMERCE में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं और इससे हम क्या-क्या बन सकते हैं। डॉक्टर बनना है तो क्या ले, COMMERCE इंजीनियर बनना है तो क्या ले, साइंटिस्ट बनना है तो क्या ले, आईएएस आईपीएस बनना है तो क्या ले, एडवोकेट बनना है तो क्या ले। यानी ये भी आपको जानना चाहिए ना। किसी को, किसी का मन है आईएएस बनने का तो क्या ले, ठीक है। तो देखिए आप कोनो से आईएएस बन सकते हैं, लेकिन फिर भी क्या ले जो आगे आपको मदद मिले। जैसे कि आप अभी SCIENCE ले लिए और आपको आईएएस बनना है, कुछ लोग कहेंगे, आप भी सुनते होंगे कि ARTS लेने से आईएएस में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। तो ये सब भी आपको जानना चाहिए कि किस क्या लेने से आगे आपको फ़ायदा मिले, ठीक है ना। तो चलिए हम आपको बताते हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम शुरू करते हैं SCIENCE से, ठीक है, SCIENCE से ही शुरू करते हैं। SCIENCE ध्यान से देखिएगा। तो SCIENCE में जो है, SCIENCE में कितने सब्जेक्ट्स होते हैं, तो देखिए चाहे आप जो है मैथ रखेंगे या मैथ रखेंगे, यहाँ से ध्यान से देखिएगा आपको हर एक डाउट्स क्लियर हो जाएगा। मैथ रखेंगे आपका सब्जेक्ट होगा, मैथ होगा, केमिस्ट्री होगा, ठीक है, मैथ होगा, केमिस्ट्री होगा और आपका जो है फिजिक्स होंगे, ठीक है, फिजिक्स होंगे। ये आपका तीन मेन सब्जेक्ट्स हो जाएंगे। या तो आप मैथ के बदले में यहाँ पर अगर आप डॉक्टरी लाइन में जाना चाहते हैं तो बायोलॉजी आपका हो जाएगा और ये तीन सब्जेक्ट सेम हो जाएंगे, ठीक है। ये तीन जो पेपर होंगे आपका, ये तीन पेपर मेन होंगे SCIENCE में। और इसके बाद आपका जो है हिंदी और इंग्लिश तो हो ही जाएंगे, हिंदी एंड इंग्लिश, ठीक है। ये रहा आपका हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। तो आपको ये भी देखना है कि ये जो सब्जेक्ट इसमें है, अगर आप SCIENCE ले रहे हैं और आप मैथ समझे नहीं रहे और SCIENCE ले लिए तो फिर कैसे होगा आपको, फिजिक्स समझे में नहीं आ रहा है तो फिर आगे आपको दिक्कतें होगी, केमिस्ट्री आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आगे आपको प्रॉब्लम होंगे ही। तो ये भी आपको देखना चाहिए हमारे हिसाब से, ठीक है। और हिंदी इंग्लिश तो आपका होगा ही। ये है सब्जेक्ट्स आपका SCIENCE के। अब हम बात कर लेते हैं कि ARTS के कौन सब्जेक्ट्स हैं, तो ध्यान से देखिएगा। तो ARTS के जो सब्जेक्ट्स हैं, तो ARTS में सब्जेक्ट्स आपके आते हैं, ध्यान से देखिएगा, आपके आ जाएंगे यहाँ पर सब्जेक्ट्स, आपके आ जाएंगे यहाँ पर सब्जेक्ट्स हिस्ट्री, ठीक है, हिस्ट्री, हिस्ट्री हो गए, ज्योग्राफी हो गई, ठीक है, ज्योग्राफी हो गए, हिस्ट्री हो गए, ज्योग्राफी हो गए, आपके पॉलिटिकल SCIENCE हो गए, ठीक है, पॉलिटिकल जो है SCIENCE हो गए, इसके बाद जो है होम SCIENCE हो गए, ठीक है, इसके बाद जो है होम SCIENCE, ठीक है, इसके बाद आपके जो है इकोनॉमिक्स हो गए, ठीक है, इकोनॉमिक्स हो गए, इसके बाद आपके जो है सोशोलॉजी हो गए, ठीक है, सोशोलॉजी हो गए, ठीक है। इसके बाद जो है ARTS में थोड़ा और सब्जेक्ट आते हैं, ध्यान से देखिएगा, हम आपको सभी का नाम बताते हैं। इसके बाद आपके साइकोलॉजी हो गए, ठीक है, साइकोलॉजी हो गए, ठीक है। इसके बाद आपके जो है फिलोसफी हो गए, फिलोसॉफी हो गए, ठीक है, फिलोसॉफी हो गए, ठीक है। इसके बाद जो है आपका म्यूजिक हो गए, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये आपके जो है आर्ट STREAM में आते हैं, ठीक है। ये सब्जेक्ट जो है ये आपके जो है आर्ट STREAM में आते हैं। कौन कौन? हिस्ट्री हो गए, ज्योग्राफी हो गए, पॉलिटिकल SCIENCE हो गए, साइकोलॉजी हो गए, फिलोसफी हो गए, होम SCIENCE हो गए, ठीक है, होम SCIENCE हो गए, इकोनॉमिक्स हो गए, सोशोलॉजी हो गए, म्यूजिक हो गए, ये जो सब्जेक्ट्स हैं ये आपके आर्ट के सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। और आपके इसमें भी सेम आपके हिंदी और अंग्रेजी तो रहेंगे ही, ठीक है, हिंदी और अंग्रेजी, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश, हिंदी एंड इंग्लिश, ठीक है। तो ये आपके हो गए आर्ट के सब्जेक्ट्स, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं, आगे हम बात कर लेते हैं, आगे हम बात कर लेते हैं COMMERCE की, ठीक है, COMMERCE की, ठीक है, COMMERCE की। तो COMMERCE में कौन कौन सब्जेक्ट आते हैं, तो COMMERCE में आपके आते हैं अकाउंट, ठीक है, COMMERCE से आपके आते हैं अकाउंट, ठीक है। इसके बाद आते हैं आपके बिजनेस स्टडीज, ठीक है, बिजनेस स्टडीज, बिजनेस स्टडीज, ठीक है। इसके बाद आपके आते हैं इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स, ठीक है। इसके बाद आते हैं इकोनॉमिक्स, इसके बाद आपके नेक्स्ट आते हैं, ठीक है, इसके बाद आपके हैं आते हैं इंटी इंटरप्रीनियरशिप, ठीक है, इंटरप्रीनियरशिप, ठीक है, इंटरप्रीनियरशिप, ठीक है, इंटरप्रीनियरशिप आते हैं, ठीक है। जिस तो COMMERCE में हो गए आपका, हो गए बिजनेस स्टडीज हो गए, इकोनॉमिक्स हो गए, इंटरप्रीनियरशिप हो गए। तो ये रहा आपके एक COMMERCE का सब्जेक्ट। आगे है इसमें भी आपके जो है हिंदी हो जाएंगे, ठीक है, हिंदी हो जाएंगे और अंग्रेजी हो जाएंगे, यानी कि इंग्लिश हो जाएंगे। तो ये रहा आपके अकाउंट, सॉरी मतलब कि COMMERCE के सब्जेक्ट्स। ये आप जो है आपको अब जो है COMMERCE, SCIENCE और ARTS के सब्जेक्ट्स के बारे में पूरा जानकारी हो गई कि इतने सारे सब्जेक्ट्स होते हैं। अब इनमें से आपको जो है जैसे कि हमको SCIENCE लेना है, SCIENCE लेना है, ठीक है, SCIENCE लेना है, तो SCIENCE जब आप लेंगे तो आपको जो है यहाँ पर मान लीजिए आप मैथ्स ले रहे हैं, या तो मैथ्स से आप रहेंगे या तो आप बायोलॉजी से रहेंगे। तो जब आप बायोलॉजी से रहेंगे तो बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स हो जाएंगे आपके, ये तीन पेपर हो जाएंगे, और आपके लैंग्वेज के हिंदी और अंग्रेजी, ठीक है। तो और इसमें भी अगर आप ARTS लेते हैं तो भी आपको जो है यहाँ पर तीन गो पेपर यहाँ से लेना होगा। मान लीजिए कोनो आप इसमें से ले सकते हैं, हिस्ट्री ले लीजिए, ज्योग्राफी लीजिए, पॉलिटिकल SCIENCE लीजिए, मान लीजिए तीन ले लिए, और इसके बाद आपको हिंदी और अंग्रेजी लेना होगा। इसके बाद आप मान लीजिए COMMERCE में, तो COMMERCE में भी आपको तीन यहाँ से लेना होगा, जैसे कि अकाउंट ले लिए, बिजनेस स्टडीज ले लिए, इकोनॉमिक्स ले लिए, और आपको नेक्स्ट जो है हिंदी और अंग्रेजी लेना होगा। तो ये आपके हो जाएंगे सब्जेक्ट्स, जिससे अगर आप अभी समझ गए तो आगे आपको परेशानी नहीं होंगे, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है, इसमें जो है हम नेक्स्ट पेज में बात कर लेते हैं, इसमें हम बात कर लेते हैं, इसमें हम ये बात कर लेते हैं कि SCIENCE से जो है हम क्या-क्या बन सकते हैं, SCIENCE से हम क्या-क्या बन सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। तो SCIENCE से आप ये बन सकते हैं, आप SCIENCE से इंजीनियर बन सकते हैं, आप SCIENCE से जो है इंजीनियर बन सकते हैं, आप SCIENCE से जो है डॉक्टर बन सकते हैं, ठीक है, डॉक्टर बन सकते हैं। आप SCIENCE से जो हैं, आप SCIENCE से जो है साइंटिस्ट बन सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं। आप SCIENCE से जो हैं टीचर बन सकते हैं, या तो आप प्रोफेसर बन सकते हैं, ठीक है, प्रोफेसर बन सकते हैं, ठीक है ना। ये सब जो है आप SCIENCE रखकर बन सकते हैं। साथ में आप लोग जो हैं यहाँ पर आगे हम आपको बता दें SCIENCE, आगे हम आपको बता दें कि एनडीए सब में जा सकते हैं, एनडीए में जा सकते हैं, डिफेंस में जा सकते हैं, ठीक है सर। गवर्नमेंट जॉब में आपको जो है एसएससी में आप तैयारी कर सकते हैं, सकते हैं, बैंकिंग में जा सकते हैं, रेलवे में जा सकते हैं। तो ये सब आप अपने हिसाब से और कई सारे जो हैं गवर्नमेंट जॉब आते हैं जिसमें आप आसानी से जा सकते हैं। आप इतना ही समझ लीजिए कि SCIENCE रख के आप किसी भी फील्ड में जा सकते हैं, ठीक है। SCIENCE से आप, SCIENCE के अगर आप लेते हैं मतलब कि 10th के बाद 11th और 12th में, तो आपके लिए लगभग सभी दरवाजे खुले हैं, आप जिसमें मन उसमें जा सकते हैं। SCIENCE में ये तो पावर है, ठीक है। तो ये अगर आपको बनना है आगे चल के, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, साइंटिस्ट बनना है, टीचर बनना है या प्रोफेसर बनना है, तो आप जो है SCIENCE रख सकते हैं। अब SCIENCE रख के आप बोलेंगे सर हम कौन सा टीचर बनेंगे, तो SCIENCE के आप टीचर बनेंगे, ठीक है, SCIENCE के आप टीचर बनेंगे। SCIENCE रख के SCIENCE का टीचर, SCIENCE का मतलब, SCIENCE का मतलब जो है अगर आप फिजिक्स के से रहेंगे तो फिजिक्स का टीचर, ठीक है, आगे रहेंगे तो ठीक है केमिस्ट्री से तो केमिस्ट्री का टीचर। तो ये हो गया आपका, इस प्रकार से आपका SCIENCE से आप क्या सब बन सकते हैं। आगे बात रहती है कि सर एक बात बताइए कि हम जो हैं अगर आर्ट रखेंगे तो कौन सा मतलब कि क्या सब बन सकते हैं। तो अगर आप ARTS रखते हैं तो आप बहुत बड़े पद जा सकते हैं, जैसे कि आईएएस आईपीएस बन सकते हैं, ठीक है, आईएएस आईपीएस बन सकते हैं आर्ट रख के भाई, आर्ट रख के, ठीक है। और कुछ लोग कहेंगे सर हम SCIENCE रख के आईएएस आईपीएस नहीं बन सकते। हाँ बन सकते हैं, SCIENCE रख के भी बन सकते हैं, लेकिन अगर आप ARTS रखते हैं ना तो आपको आगे काफ़ी सहायता मिलेगी। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल जो भी आप अलेवन ट्वेल्थ में आप पढ़ेंगे वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा सहायता मिलेगी। ऐसा नहीं कि SCIENCE से नहीं हम आईएएस आईपीएस बन सकते, बिल्कुल बन सकते भाई। हमने आपको बताया ना कि SCIENCE से आप सब चीज़ बन सकते हैं, कोई सी भी पद के लिए आप जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन ARTS से जो है आपको आगे काफ़ी हेल्प मिलेंगे, ये होता है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं ARTS से आप जो है एडवोकेट बन सकते हैं, ठीक है, एडवोकेट बन सकते हैं। आगे और क्या बन सकते हैं भाई, आगे आपको जो है जर्नलिस्ट बन सकते हैं, जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट बन सकते हैं। और क्या बन सकते हैं बताइए ना सर जी, तो हम बता रहे हैं ना। आगे जो है आप जो है फैशन डिजाइनर, डिजाइनर बन सकते हैं, फैशन डिजाइनर बन सकते हैं, फैशन डिजाइनर बन सकते हैं। और क्या बन सकते हैं, इसमें भी आप जो है टीचर बन सकते हैं, ARTS के टीचर बन सकते हैं, प्रोफेसर बन सकते हैं, सेम, ठीक है, इसमें भी आप, ठीक ना। आगे और क्या बन सकते हैं, तो इसमें भी आप सेम जो है हमने आपको बताया ना गवर्नमेंट जॉब, तो गवर्नमेंट जॉब में आप जो है यहाँ पर भी एसएससी जो है, बैंक के जो है और रेलवे में जो है आसानी से जा सकते हैं, इसमें भी सेम, ठीक है। तो ये रहा, आप आसानी से इसमें भी जा सकते हैं, क्या सब ARTS से बन सकते हैं। अब आपको आपके मन में सारा डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि COMMERCE से हम क्या सब बन सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, COMMERCE से हम, ठीक है, COMMERCE से, तो COMMERCE से हम जो हैं, COMMERCE से हम जो हैं, COMMERCE से हम जो हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट बन सकते हैं, यानी कि सीए बन सकते हैं, सीए, ठीक है, चार्टर्ड अकाउंटेंट। इसके बाद जो है अकाउंटर बन सकते हैं, अकाउंटेंट बन सकते हैं, ठीक है, COMMERCE से। इसके बाद जो है, इसके बाद हम क्या बन सकते हैं, इसके बाद हम ये बन सकते हैं, ऑडिटर बन सकते हैं, ऑडिटर बन सकते हैं। इसके बाद क्या बन सकते हैं, तो इसके बाद जो है फाइनेंस मैनेजर बन सकते हैं, फाइनेंस मैनेजर बन सकते हैं, ठीक है, फाइनेंस मैनेजर बन सकते हैं हम, ठीक है। किस क्या रखे, इसके बाद और क्या बन सकते हैं, तो और हम आपको बताते हैं कि आप इससे जो है बिजनेसमैन बन सकते हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट है। देख पा रहे होंगे आप लोग कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं वो COMMERCE रखते हैं, ये जिससे उनका जो है सारा चीज़ क्लियर हो और आज बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन सकता है, ठीक है, COMMERCE रखिए। आगे और क्या बन सकते हैं COMMERCE से, तो इसमें भी आप गवर्नमेंट जॉब में सेम उसी प्रकार से एसएससी में जा सकते हैं, रेलवे में जा सकते हैं, बैंकिंग में जा सकते हैं, और भी कई सारे हैं, ठीक है ना। SCIENCE ARTS COMMERCE तीनों में आप ढेर सारे हैं जिसमें आप तैयारी से जा सकते हैं। तो इस समय जो है आप आसानी से जा सकते हैं। अब जब आपने इतने सारे चीज़ आपने देखा कि हमने SCIENCE से क्या बन सकते हैं, SCIENCE से हम बन सकते हैं डॉक्टर बन सकते हैं, इंजीनियर बन सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं, टीचर बन सकते हैं, ठीक है, एनडीए में जा सकते हैं, डिफेंस में जा सकते हैं, ढेरों में जा सकते हैं। इसके बाद आपने देखा कि ARTS से हम क्या सब बन सकते हैं, आईएएस, आईपीएस। तो देखिए ऐसा नहीं है कि SCIENCE से हम ये आईएएस, आईपीएस, जर्नलिस्ट, फैशन डिजाइनर, टीचर ये सब नहीं बन सकते, बन सकते हैं वही, ठीक है ना। SCIENCE से भी आप बन सकते हैं, लेकिन जो है यहाँ से आप, यहाँ से आपको आसानी होती है, ठीक है, ये आप समझ लीजिए। और SCIENCE अब आप लोग बताइए कि आपको अब ढेरी सा, ढेरों सारी चीज़ आपको समझ में आया होगा। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर एक बात बताइए, तो हमको बनना क्या चाहिए, हमको SCIENCE रखना चाहिए या ARTS रखना चाहिए या COMMERCE रखना चाहिए, क्या रखना चाहिए आखिर, ठीक है, क्या रखना चाहिए, हम आपको बता रहे हैं। देखिए आप जो सबसे पहले आप लोग आपका जो जिसमें आपका रुचि है ना वो आपको रखना है, ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये भी देख लेना है कि कुछ लोग कहेंगे हमको डॉक्टर बनना है, तो डॉक्टर बनना है तो डॉक्टर के बारे में आपको सबसे पहले पता करना होगा कि डॉक्टर बनने के लिए आपको क्या-क्या करना है, डॉक्टर के लायक आप हैं या नहीं है, क्योंकि डॉक्टर बनना तो आसान तो है नहीं। तो इसके बारे में आप पहले जानकारी लीजिए और फिर SCIENCE रखिए और बायोलॉजी से रखिए। ऐसा नहीं कि आपने, आपके मित्र जो है डॉक्टर बनना चाह रहे हैं तो आप भी बनना चाह रहे हैं, ये सब आपको नहीं देखना है। इसके बारे में आप पता कीजिए आप कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, और फिर उनके बारे में जो है जब जानकारी ले लेते हैं तो फिर इनके बारे में वो सब्जेक्ट्स आप ले सकते हैं और बन सकते हैं। ऐसा नहीं कि नहीं बन सकते, बन तो सकते हैं, लेकिन इनके बारे में जो है आपको जानकारी सबसे पहले लेनी चाहिए, ठीक है। उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद से डिसाइड कर पाएंगे कि आपको क्या बनना है। अब फिर भी हम आपको दे देते हैं कि क्या बनना है। तो अगर आप देखिए, सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि 10th के बाद अगर जो है ना, अगर आ, मतलब कि SCIENCE ARTS COMMERCE में आप कन्फ्यूजन है तो हम कहेंगे अगर आप पढ़ने में थोड़ा बहुत अच्छे हैं तो आप SCIENCE आप रख लीजिए, किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आपको सबसे पहले ये देख लेना है कि ऐसा नहीं कि बायोलॉजी रख ली और हमको डॉक्टर बनना ही नहीं है, आपको मैथ रखना है, मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री रख लेना है। देखिए इसलिए हम बोल रहे हैं जिससे आप SCIENCE के बाद ना, SCIENCE के बाद B A B S C B com में आप COMMERCE रख सकते हैं, ARTS रख सकते हैं। लेकिन आप अगर SCIENCE ARTS रख लिए इसमें 12th में, इलेवन ट्वेल्थ में मान लीजिए आपने ARTS रख लिया तो फिर आप SCIENCE रखना चाहते हैं तो नहीं जा सकते हैं, लेकिन आप SCIENCE से ARTS या COMMERCE में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपके लिए फायदेमंद होंगे। और साथ में अगर आपने SCIENCE से अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ कर लिया तो आप किसी भी प्रकार का फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक है। इसलिए हम बता रहे हैं कि आप SCIENCE से कर लीजिए। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप SCIENCE से कर लेंगे और आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं और फिर आपको आगे परेशानी होगी। तो ये आपको खुद सोचना होगा कि आप क्या रखना चाह रहे हैं। अगर आप बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हैं तो भी आप SCIENCE रख, ARTS रख सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि कमज़ोर स्टूडेंट ही ARTS रखते हैं, ये भी बिल्कुल नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी हम कहेंगे कि ARTS SCIENCE अगर आप रखते हैं तो आगे आपके लिए फ़ायदेमंद होंगे, ठीक है। फिर भी आप सभी चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि आप क्या रख सकते हैं, जिस फील्ड में आपको जाना है वो सब्जेक्ट रखिए, लेकिन आगे आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको हर एक चीज़ आपको देख के चलना है। उम्मीद है इस वीडियो को देखने के बाद आप खुद से डिसाइड कर पाएंगे कि आपको क्या रखना चाहिए, आपके लिए क्या बेस्ट होगा, ठीक है। उम्मीद है वीडियो में आपको मज़ा आया होगा, पसंद आया होगा। पसंद आया है लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।